kusheshwarasthan विधानसभा के बिरोल प्रखंड में है और बिरोल प्रखंड के ये लधो पंचायत है जहां मैं ग्राउंड रिपोर्ट पर हूं। ये तस्वीर जो आप इस वक्त देख पा रहे होंगे ये लधो पंचायत का वो तस्वीर है जिस तस्वीर को बदलने के लिए यहाँ के जनप्रतिनिधि लाख प्रयास किए लेकिन ये तस्वीर नहीं बदल पाई। कारण यह है कि हर वर्ष जब मैं इस रास्ते से जाता हूँ तो मुझे ये ऐसा ही नज़र आता है, चाहे यहाँ बारिश हो या ना हो, लेकिन सड़क की दुर्दशा ऐसी की ऐसी ही बनी रहती। अभी पता चला कुछ देर पहले एक गाड़ी लेके जा रहा था, बाइक सवार, वो कहीं इसी रास्ते में गिरा था और जैसे ही मुझे सूचना मिला हम यहाँ पहुँचे और ये सड़क मुख्यमंत्री ग्राम जनसंपर्क योजना के तहत बनना था। साल 2020 में इस सड़क का शिलान्यास हुआ और आगे जो तस्वीर आपको दिखाएंगे, जो स-, जो सूचना पट लगाया गया है उसमें साफ देख सकते हैं कि 2020 में जिनका शिलान्यास किया गया था उसकी कार्य समाप्ति की तिथि 2021 में थी, यानी 2021 के अंतिम, अ, जो महीना है उस तक, वहाँ तक निर्माण कार्य पूरा हो जाना था, लेकिन वो आज भी आधा का आधा अधूरा रह गया है। पता ये चला यहाँ आने के बाद कि उसमें, अ, ना तो वहाँ पर एक, अ, ट्रैक्टर मिट्टी गिरा है और न ही यहाँ पर जो है एक ईंट का टुकड़ा छोटा सा भी गिरा है, जिसके कारण ये सड़क यहाँ के ग्रामीण लगातार यहाँ से प्रयास किए, चाहे वो विधायक हो या यहाँ के स्थानीय जनप्रतिनिधि हो, सबको अवगत कराएं इस सड़क से, लेकिन अब तक नहीं हुआ। हमारे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दावा करते हैं बिहार में विकास का, लेकिन विकास, अ, का दावा कितना विफल होता है वो तस्वीरें आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ ग्रामीण है, हम इनसे बात करेंगे, सबसे पहले इनसे जानेंगे। क्या नाम है आपका?
बुचाई साहब।
अच्छा, क्या कहेंगे ये जो सड़क बना है कब बना था?
ये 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 बहुत 2020 में पास हुआ था।
जी।
हाँ, तो सुने थे हम लोग। आजकल कितना कौन सा बहुत सारा नेता आया, बात हुआ हुआ होगा होगा, आज तक कुछ हुआ ही नहीं। ऐसे का ऐसे पानी रहता है, कहीं घर का पानी आता है, बारिश का पानी होता है, कुछ होता है। परिस्थिति यहाँ का बदहाल है सब।
अच्छा, मतलब तस्वीर नहीं बदली इस गांव में।
हाँ, नहीं नहीं नहीं, एकदम नहीं।
देखिए ज़माना बदल रहा है, गांव बदल रहा है, विकसित बिहार हो रहा है, बिरोल में इतना विकास हुआ, उसके बाद यूथ है, क्या कहेंगे, क्या कितना विकास हो रहा
सर <clears throat> सबसे पहले आपको हम धन्यवाद देते हैं जो हमारे गांव में एक पिछड़ा हुआ इलाका में आप रिपोर्टिंग करने के लिए आए। यहाँ का जो समस्या है इसके लिए हम बहुत आपके आभार है। जब से हमको जो है ये अकील हुआ है तब से रोड गड्ढा के गड्ढा है और ये पानी जो है लगा रहता है। यहाँ का जो है स्थानीय जो स्थानीय लोग यहाँ रहता है सब नाक दबा दबा के रहता है।
है? जी थोड़ा करीब आ जाइए, थोड़ा करीब आइए, इनको दिखाइए।
यहाँ चलना तो दूर, यहाँ तो चलना तो दूर, यहाँ जो है रहना बहुत मुश्किल हो गया है। हम लोगों को जो है यहाँ कीड़ा फरा हुआ है पूरे रोड पे देखिएगा तो कीड़ा जो है बहुत बड़ा बड़ा जो है वो जो कि जान माल की क्षति हो सकता है।
तो देखिए वो चाचा खड़े हैं, आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए, आपको नहीं रोका जाएगा, वो खड़े हैं इंतजार में।
वीरेंद्र जी क्या कहेंगे, आप पूर्व मुखिया भी हैं इस पंचायत के।
मेरा नाम वीरेंद्र कुमार पासवान हुआ।
थोड़ा इनका इधर से लीजिए, इधर से लीजिए थोड़ा। जी
मेरा नाम वीरेंद्र कुमार पासवान हुआ, ग्राम पंचायत राज लधो का। हम दो बार यहाँ पे मुखिया भी रहे हैं, एक बार मुखिया रहे, एक बार हमारी पत्नी रही, मुखिया पति भी हैं। यहाँ पे जो है हमारे पंचायत की योजना से कुछ काम हुआ है, जिससे जो है पक्की वर्क दिखाई दे रहा है, लेकिन अतिक्रमण होने के बाद यहाँ पे कीचड़ ही कीचड़ जो है हर साल रहता है। मतलब बारिश होगा तब भी, बारिश नहीं होगा तब भी। और यहाँ पे योजना ग्राम सड़क यो बिहार सरकार की जो चलाई गई है 2024 नौ 2020 में शिलान्यास हुआ था और आपको 23 नौ 2021 को कार्य समाप्ति की डेट है, लेकिन आज डेट है पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस। आज तक जो है चंद्रवीर यादव अपना बोर्ड लगाकर जो गए हैं तो अभी तक इस रोड को देखने के लिए नहीं आए हैं, जबकि उनको कई बार सूचना दिया गया जो यहाँ हम लोग कीचड़ में फंसे हुए हैं, इसको थोड़ा आप देख लीजिए, तो वो सुनने के नाम ही नहीं लेते हैं। वो पैसा भी इस पर उठा लिए, कुछ पैसा उठा करके बस काम जब पूरा पाँच साल हो जाएगा रख रखाव का टाइम, तो वो शो कर देंगे जो हमारा काम हो चुका है।
यानी रख रखाव के काम से सड़क का निर्माण कर दिया,
जी, ये रख रखाव जबकि देखिए इक्कीस में समाप्त होना था, ये बाईस चल रहा है। यहाँ पे बोर्ड लगा है छः महीना या आठ महीना पहले, और वो काम दिखा रहे हैं जो हमने काम वर्क कर दिए हैं। वर्क क्या हुआ हुआ है देख लीजिए आप। पालक जो है चंद्रवीर यादव, इनको बार बार टेलीफोन के माध्यम से, मोबाइल के माध्यम से हमारे पंचायत का प्रतिनिधि भी उनको दिए हैं, लेकिन वो कोई सुनने का नाम नहीं है। वो रख रखाव के पैसा चाहते हैं हम बनाएंगे, अब बस टाइम पास हो जाएगा हमारा।
फिर काम पूरा नहीं होगा।
हाँ, उसके बाद भी काम शुरू नहीं हुआ तो काम पूरा कैसे हुआ?
अभी फिर बरसात आ गया।
बरसात नहीं, बरसात नहीं रहता तब ये स्थिति रहता है। ये तो मान लीजिए बरसात है, बरसात नहीं रहता है तब भी ये स्थिति है।
ये जो चंद्रवीर यादव है, आठ नौ महीना पहले यहाँ पर एक बोर्ड लगवाया इसी रोड के यहाँ से लेके दीवार स्थान तक, जो कुछ नदी के इस पार है, कुछ नदी के उस पार जाता है। आपके चैनल के माध्यम से मैं प्रशासन को बताना चाहता हूँ, सर वो चंद्रवीर यादव यहाँ पे एक चुटकी मट्टी अभी तक नहीं डाला है और कुछ पता भी चला है जो पैसा भी उठा लिए हैं, जबकि हमारे ग्रामीण का निकास के मुख्य जो रोड है सो यही है। इसका स्थिति देख ही रहे हैं कैसा है। इसलिए एक बार दो बार इस पानी में हम लोग जाते हैं तो नाक मूंद के जाते हैं आते हैं, कोई काम भी रहता है तो ये कीचड़ के वजह से हम जा नहीं पाते हैं। बहुत सोच समझ के जाते हैं, दो बार जाते हैं तो पैर खराब हो जाता है, पानी लग जाता है, नोचने लगता है।
मेरा नाम गणेश कुमार साहू है।
अच्छा, क्या कहेंगे गणेश जी ये सड़क के बारे में?
सर मुझे पता चला था यहाँ चंद तनवीर यादव नाम की जो है यहाँ ठेकेदार थे, वो जो है बोर्ड लगभग आठ महीना पहले लगाए थे। तो जब बोर्ड लगा रहे थे तब उस समय मैं वहीं पे था। मैंने पूछा तो बोला कि आज जो अब काम यहाँ पे शुरू होंगे, बिहार सरकार की योजना है, यहाँ शुरू होंगे। मैंने पूछा कहाँ से कहाँ तक है, तो यहाँ से लेकर दीवार स्थान तक। लेकिन आठ महीना हो गया, लेकिन अभी तक घूर के एक बार भी नहीं आए हैं। जो कि ये पानी देख रहे हैं कितने गंदा पानी है, यहाँ पे जाने में आने में बहुत दिक्कत होती है। गाड़ी वाले भी आते हैं या गिर जाते हैं, किसी को हाथ टूट जाते हैं, किसी को पाँव टूट जाते हैं।
लेकिन अभी तक कोई कार्य नहीं हुआ है यहाँ पे।
क्या कहेंगे सरकार की किसकी लापरवाही है?
ये सरकार की लापरवाही, सरकार की कर्मचारी की लापरवाही है।
जी। की लापरवाही है। अच्छा आपका क्या नाम है?
राजन सिंह मेरा नाम हुआ।
क्या कहेंगे राजन जी?
सर यही कहेंगे जो बोर्ड लगा के चले गए आप पैसा भी सुनने में आया है उठा लिए हैं। अभी तक कोई ग्राउंड पे काम भी नहीं हुआ है। ऐसे कैसे आप देख ही रहे हैं जो क्या बदहाल है पानी बदबूदार लुक बहुत मज
अब क्या होना चाहिए? अब तो सड़क नहीं बना।
सर उन पे कार्रवाई होनी चाहिए जो अगर वो इस तरह की काम।
देखिए ये भाई ने कहा है कि उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए और जब ऐसे दो चार संवेदक पर बिहार में कार्रवाई हो जाएगा, जब ऐसे जई पर कार्रवाई हो जाएगी तो फिर ये सड़क का दुर्दशा नहीं रहेगा। इनकी दुर्दशा इसलिए बना है क्योंकि यहाँ के लोग भोले भाले हैं, उनको इस बात की जानकारी तक नहीं होती और पैसा पेमेंट भी हो जाता है। शिलापट लगाने के बाद सड़क बने या ना बने का पेमेंट हो जाता है। मुखिया जी आप रहें, आप अनुभव है, आपको जानकारी है योजना के बारे में, क्या कहेंगे? सूचना पट लगाने के बाद पैसा पेमेंट हो सकता है?
जी, सूचना पर ये लगाए, लगाने के बाद जो है ये कुछ पैसा निकासी भी कर लिए हैं, जो विभाग को जानकारी होगा, इसलिए विभाग का जानकारी होगा। जो हमारे पंचायत की योजना नहीं है, नहीं तो हम तो मोबाइल खोलते हैं अभी बताते हैं, लेकिन वो विभागीय बात है।
बिहार सरकार का योजना।
जी, बिहार सरकार की योजना है, इसलिए जो कार्य करता है।
देखिए बिहार में एक ऐसा विधायक की बात आज कर रहा हूँ kusheshwarasthan में, ये एक ऐसा विधायक है जो अभी सीख रहा है और मुझे लगता है सीखने सीखने में इनका पाँच साल गुजर जाएगा। वैसे भी दो साल गुजर चुका है और दो साल और आसानी से गुजर जाएगा, फिर चुनाव की तैयारी शुरू हो जाएगी। विकास कैसे होगा ये तो यहाँ की जनता अच्छी तरह से समझ।